हम बात कर रहे हैं ONGC की। आज के दिन की बात करें तो एक परसेंट के ऊपर के अपसाइड के साथ हमको स्टॉक में क्लोजिंग देखने के लिए मिली है। इससे पहली वीडियो में हमने जब स्टॉक 202 के ऊपर सस्टेन हो रहा था, उस वक्त डिस्कस किया था कि स्टॉक 210 के टारगेट हमको इजीली बता सकता है, शॉर्ट टर्म में बता सकता है। और हमने देखा 210 के टारगेट को स्टॉक ने हिट किया और वहीं से रिजेक्शन लिया है। और जब रिजेक्शन आया तो स्टॉक ने सब अपने इससे पहले जहां रिजेक्शन फेस कर रहा था, जब 202 के लेवल के ऊपर सस्टेन हो रहा था तो 204 के लेवल से रिजेक्शन फेस कर रहा था और उसको ब्रेकआउट कर चुका है, इसलिए उसी लेवल को सपोर्ट बना के स्टॉक ने अगेन हमको बाउंस बैक दिखाया है। ONGC में हमको और बड़ी तेज़ी देखने के लिए मिल सकती है। हम देख सकते हैं स्टॉक अपने हाई के पास ही हमको क्लोजिंग देता हुआ नज़र आ रहा है, बड़ा सेलिंग प्रेशर हमको देखने के लिए नहीं मिल रहा और पैटर्न भी हमको हायर हाई बता रहा है, जंप आ रहा है, ब्रेक डाउन हो रहा है, अगेन हाई को ब्रेकआउट कर रहा है अपने। तो यहाँ से इस बाउंस बैक के साथ स्टॉक अपने इस हाई को 210 के लेवल को ब्रेकआउट करता हुआ हमको नज़र आ सकता है। इसके पूरे पूरे चांस बन रहे हैं। market में भी हमको तेज़ी नज़र आ रही है और ONGC भी अपने अप ट्रेंड में अपने हाई के आसपास हमको क्लोजिंग बताई है। तो वैसे सिचुएशन में ब्रेकआउट के पूरे पूरे चांसेस बने हुए हैं। अगर स्टॉक में गिरावट आनी होती तो स्टॉक इस सपोर्ट जोन को ब्रेकडाउन करके हमको गिरावट बता चुका होता। बात करते हैं सपोर्ट लेवल की, इमीडिएट सपोर्ट का काम करने वाला है 204 का लेवल, इसको ब्रेकडाउन करता है तो नेक्स्ट सपोर्ट का काम करने वाला है 200 का लेवल। और स्टॉक जब तक 190 के ऊपर है तब तक यहाँ बड़ी गिरावट नज़र आना मुश्किल है, तब तक आप साइड के पूरे पूरे चांस बने हुए हैं।
अगर आप DEMAT ACCOUNT ओपन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो।
हम डिस्कस करते हैं, टारगेट को डिस्कस करेंगे। इमीडिएट टारगेट है इसका हाई है वही बनने वाला है 210 का लेवल। स्टॉक अपने हाई के पास ही हमको क्लोजिंग देता हुआ नज़र आ रहा है, तो वैसे कंडीशन में हमको ये इसका हाई ब्रेकआउट होता हुआ कल के दिन में नज़र आ सकता है। अगर इसको ब्रेकआउट दे जाता है तो वैसे कंडीशन में ये जो इसने हाई बनाया था 212 का लेवल, वहाँ तक का हमको जंप देखने के लिए मिल सकता है कल की डेट में। अगर उसी के आसपास सस्टेन हो जाता है तो वैसी कंडीशन में हमको और बड़ी तेज़ी देखने के लिए मिल सकती है, एक जंप देखने के लिए मिल सकता है। फिर हमको 214 तक का जंप हमको देखने के लिए मिल सकता है। अगर 214 के लेवल को ONGC ब्रेकआउट कर जाता है तो नेक्स्ट टारगेट हमारा बनने वाला है 220 का लेवल, और फिर हमको 240 तक के भी टारगेट ONGC में शॉर्ट टर्म में ही देखने के लिए मिल सकते हैं। वीडियो एजुकेशन पर्पज़ के लिए कोई बाय और सेल की सलाह नहीं है।